Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो है आपका Delhi police हेड कांस्टेबल का 13 अक्टूबर का Second Shift का एग्ज़ाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 13 अक्टूबर के Second Shift के एग्ज़ाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Delhi Police हेड कांस्टेबल से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि योगी आदित्यनाथ 2022 का यूपी विधानसभा चुनाव ये जो है कहाँ से लड़े थे? तो देखिए योगी आदित्यनाथ 2022 का जो यूपी विधानसभा चुनाव है ना, ये आपके गोरखपुर सदर से लड़े थे। तो गोरखपुर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और मैं आपको बता दूं कि आपके एग्जाम में 2022 के जो आपके पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए हैं, यहाँ से जो आपके लगातार प्रश्न पूछे जा रहे हैं, जैसे कि कल के थर्ड शिफ्ट में आपका पूछा गया था कि उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जो है ये कहाँ से विधानसभा चुनाव हारे थे? तो देखिए ये जो आपके खटीमा से जो है ये विधानसभा चुनाव हारे थे। इसके अलावा कल के शिफ्टों में आपसे ये भी प्रश्न पूछा गया था कि ममता जो बनर्जी थी ना, वो पश्चिम बंगाल की कितनी बार जो है वो मुख्यमंत्री जो है वो आ, उसकी जो है वो शपथ ले चुकी है। तो देखिए ममता बनर्जी की बात कर लें तो वो जो है तीन बार जो है अब तक पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री जो है वो बन चुकी है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि भारतीय संविधान में संसदीय जो प्रणाली है ना, ये किस देश के संविधान से लिया गया है? तो देखिए भारतीय संविधान में संसदीय जो प्रणाली है ना, ये आपका ब्रिटेन देश के संविधान से लिया गया है। ऑप्शन में या तो आपका ब्रिटेन दिया होगा या फिर आपका यूनाइटेड किंगडम या फिर इंग्लैंड दिया होगा। तो इन तीनों में से जो भी ऑप्शन में दिया होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा ब्रिटिश संविधान से जो है आपके सरकार के संसदीय स्वरूप, कानून का शासन, विशेषाधिकार रीट, एकल नागरिकता का जो प्रावधान है ये भी आपका ब्रिटिश संविधान से लिया गया है। द्विसदन भी जो आपके ब्रिटिश संविधान से लिए गए हैं। कैबिनेट प्रणाली और संसदीय विशेषाधिकार ये सभी जो आपके ब्रिटिश संविधान से लिए गए हैं। बात कर लेते हैं अमेरिकी संविधान के बारे में। तो अमेरिकी संविधान से आपका मौलिक अधिकार, राष्ट्रपति का महाभियोग, उपराष्ट्रपति के पद, सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने का जो प्रावधान है, या फिर न्यायपालिका की स्वतंत्रता और न्यायिक समीक्षा, ये सभी जो आपके अमेरिकी संविधान से लिए गए हैं। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि निम्नलिखित में से कौन सा कर जो है केंद्र सरकार द्वारा नहीं लगाया जाता है? तो देखिए मैं आपको बता दूं कि लैंड रेवेन्यू यानी भू राजस्व कर या फिर उत्पाद शुल्क, ये जो आपके केंद्र सरकार द्वारा जो है वो नहीं लगाए जाते हैं। तो ऑप्शन में बच्चे बता रहे थे कि उत्पाद शुल्क दिया गया था, तो उत्पाद शुल्क आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका उत्पाद शुल्क है ना, ये एक प्रकार का अप्रत्यक्ष कर है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। और ये जो आपका लैंड रेवेन्यू यानी जो ये आपका भू राजस्व कर है ना, ये आपका राज्य सरकार के द्वारा लगाया जाता है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि 2022 में खेलो गेम्स में कितने खिलाड़ियों को जो है पद्मश्री के लिए चुना गया है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि 2022 में 128 लोगों को जो है पद्म पुरस्कार जो है वो दिया गया है, जिसमें पद्म विभूषण की बात कर लें तो चार लोगों को जो है पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। पद्म भूषण की बात कर ले तो 17 लोगों को सम्मानित किया गया है। पद्मश्री की बात कर ले तो 107 लोगों को जो है पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। अब हम लोग बात कर लेते हैं खिलाड़ियों के बारे में। तो देखिए देवेंद्र झाझरिया को जो है मात्र एक खिलाड़ी को देवेंद्र झाझरिया को जो है पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है और नीरज चोपड़ा सहित आठ खिलाड़ियों को जो है वो पद्मश्री से जो है वो सम्मानित किया गया है। तो चोपड़ा सहित आठ खिलाड़ी यानी नौ खिलाड़ियों को जो है पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। तो नौ आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर पद्म भूषण के बारे में पूछा जाए कि 2022 में आ, किस खिलाड़ी को जो है पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो देवेंद्र झाझरिया का नाम आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि जर्मनी के सहयोग से कौन सा लौह इस्पात संयंत्र की जो है स्थापना की गई। तो देखिए जर्मनी की सहायता से ये जो आपका राउरकेला स्टील प्लांट है ना, इसकी जो स्थापना है वो आपका जर्मनी के सहयोग से किया गया है। तो राउरकेला स्टील प्लांट आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले दुर्गापुर स्टील प्लांट जो कि आपका पश्चिम बंगाल में है, इसकी जो स्थापना है ना ये ब्रिटिश यानी ग्रेट ब्रिटेन के सहयोग से किया गया है। भिलाई इस्पात संयंत्र की बात कर लें तो भिलाई इस्पात संयंत्र ये जो आपका रूस के सहयोग से जो है शुरू किया गया था। बोकारो स्टील प्लांट की बात कर लें तो ये जो आपका झारखंड में है और इसके ये जो आपका सोवियत संघ यानी यूएसएसआर की सहायता से जो है ये आपका शुरू किया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। और यहाँ से एग्जाम में एक प्रश्न और बनता है कि दुर्गापुर और राउरकेला इस्पात संयंत्र ये जो है किस पंचवर्षीय योजना के तहत जो है वो लगाए गए थे। तो देखिए दुर्गापुर जो आपके 1956 में लगाया गया था, यानी दूसरी पंचवर्षीय योजना के तहत जो है आपका राउरकेला और दुर्गापुर को जो है वो लगाया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि निम्न में से कौन सा जो है महिला का हार्मोन है। तो देखिए महिला का हार्मोन की बात कर ले तो आपके एक तो आपके एस्ट्रोजन होते हैं और सेकंड आपका प्रोजेस्ट्रॉन होता है। तो आपका जो है मेन हार्मोन पूछा गया था क्योंकि आपके ऑप्शन में जो है दोनों हार्मोन दिए गए। तो देखिए महिलाओं में जो मेन हार्मोन होता है ना वो आपका एस्ट्रोजन होता है, तो एस्ट्रोजन आपका करेक्ट आंसर होगा। और पुरुषों में कौन सा हार्मोन होता है, तो टेस्टोस्टेरोन, ये जो आपका पुरुषों में हार्मोन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि which one of the following is not a rare species, यानी निम्नलिखित में से कौन जो है एक दुर्लभ प्रजाति नहीं है। तो देखिए बच्चों के द्वारा मुझे अभी तक एक ही ऑप्शन मिले हैं जो कि आपका हिमालयन ब्राउन बियर दिया हुआ था, यानी हिमालय भूरा भालू जो है ऑप्शन में दिया गया था। तो देखिए सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि रेयर स्पेसीज यानी दुर्लभ प्रजाति होते क्या हैं। तो देखिए जो दुर्लभ, असामान्य या कभी-कभी जो दिखते हैं ना उसे ही जो है दुर्लभ प्रजाति कहा जाता है। उदाहरण के तौर पे फेनेक लोमड़ी, हिमा-, हिमालयन ब्राउन भालू, ये सब जो होते हैं आपके दुर्लभ प्रजाति होते हैं। तो हिमालयन ब्राउन भालू ये तो आपका दुर्लभ प्रजाति है, तो ये आंसर तो आपका नहीं होगा क्योंकि आपका कौन एक दुर्लभ प्रजाति नहीं है पूछा गया था। तो अगर आपको ऑप्शन याद है तो आप कमेंट करके जो है ज़रूर बता दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि हड़प्पा सभ्यता में हमें जो हल के साक्ष्य है ना ये कहाँ से प्राप्त हुए हैं। तो देखिए हड़प्पा सभ्यता में आपके जो आ, मिट्टी से बने हल के जो प्रतिरूप है ना ये आपके बनावली जो कि हरियाणा में है और यहीं से जो है प्राप्त हुए हैं, तो बनावली आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले अगर ये प्रश्न पूछा गया था कि हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेत का जो साक्ष्य है ना ये कहाँ से मिला है, तो देखिए हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए जो खेत का साक्ष्य है ना ये कालीबंगा जो कि राजस्थान में है वहीं से मिला है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि टीपू सुल्तान ने सत्रह सौ बिरानवे में श्रीरंगपट्टनम की संधि पर किस गवर्नर के साथ जो है हस्ताक्षर किया। तो बात कर ले टीपू सुल्तान के बारे में, तो देखिए 18 मार्च सत्रह सौ बिरानवे में श्रीरंगपट्टनम की संधि पर जो है ये लॉर्ड कॉर्नवालिस के साथ जो है ये हस्ताक्षर किए थे। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और इसी हस्ताक्षर के साथ जो है आपका तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो है वो समाप्त हो गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। अगर पूछा जाए तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध ये जो है कब समाप्त हुआ था, तो ये आपका सत्रह सौ बिरानवे में जो है वो समाप्त हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि Mangal Pandey East India Company की जो है कौन से रेजिमेंट के सिपाही थे। तो देखिए बात कर लेते हैं मंगल पांडे के बारे में। तो देखिए मंगल पांडे जो है ये Brit British East India Company की चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री रेजिमेंट में जो है एक सिपाही के रूप में जो है ये सेवा प्रदान करते थे। तो बंगाल नेटिव इन्फेंट्री आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि जनसंख्या में सर्वाधिक जो गिरावट है ना वो किस दशक में जो है वो दर्ज किया गया था। तो देखिए जनसंख्या में जो सर्वाधिक सबसे ज़्यादा जो गिरावट है ना ये 1911 में जो है वो दर्ज किया गया था। तो 1911 आपका करेक्ट आंसर। और देखिए आपको मैं ये भी बता दूं कि आपके जनसंख्या यानी 2011 की जनगणना या फिर जनसंख्याओं से भी जो है आपके लगातार जो है हर शिफ्ट में एक से दो प्रश्न जो है वो ज़रूर पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि एक्सेल पिवट ये जो है क्या होता है। तो देखिए कंप्यूटर में जो एक्सेल पिवट है ना इसकी मदद से विस्तृत डाटा को जो है आसानी से एनालाइज किया जा सकता है। तो ये आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तो इतने क्वेश्चन जो है आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले हैं जो कि 100% रियल और ऑथेंटिक है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और किसी भी एग्जाम का रियल एनालिसिस पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और यदि आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो मैं टेलीग्राम का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से ईजिली जो इसका पीडीएफ ले सकते हैं। और एक बात और दोस्तों कि आप लोग एग्जाम देकर आते हैं लेकिन अपने क्वेश्चन को जो है शेयर नहीं करते हैं, तो देखिए मैं आपको टेलीग्राम का जो लिंक है ना आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपका एग्ज़ाम होता है तो आप प्लीज़ जो है अपने क्वेश्चन को जो है मेरे टेलीग्राम पे जो है ज़रूर सेंड कीजिए ताकि मैं रियल एनालिसिस आपके लिए लेकर आ सकूं। तो आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.